सो, दोस्तों आप लोग जानते होंगे इंडियन मार्केट में नई वाली KTM Duke 200 जो है लॉन्च कर दी गई है, जिसमें आपको नया वाला TFT panel भी देखने को मिलता है। अब दोस्तों आप लोगों के बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहे थे कि समीर भाई ड्यूक 200 आ तो गई है, तो क्या इस दिवाली हमें ये बाइक लेना चाहिए या हमारे पर कोई और, या फिर हम किसी और ऑप्शन के साथ में हमें जाना चाहिए। फ़िलहाल इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको यही ये तो नहीं बता रहा कि कौन सी बेस्ट 200 बाइक है, बट आपको मैं ड्यूक 200 के टॉप फाइव रीज़न के बारे में मैं बताऊंगा। ऐसे कौन से पांच रीज़न है अब जिस रीज़न से आपको KTM की ड्यूक 200 लेना चाहिए। सो I hope ये वीडियो आप लोगों के लिए इंटरेस्टिंग एंड इंपॉर्टेंट होने वाली है। अगर आप इस बाइक के बारे में जानना चाहते हैं तो डिटेल में, मतलब वीडियो पूरा देखिएगा, मैं आपको डिटेल में सारी चीज़ें बताने वाला हूँ। चलिए फिर इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लेना, बेल के आइकन को ऑन कर लीजिएगा ताकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के नोटिफिकेशन भी आप तक पहुँचते रह सकें और आप मेरे वीडियो से अपडेट रह सकें। चलिए इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं इस बाइक के प्राइस के बारे में। अब जाहिर सी बात है दोस्तों, कंपनी ने इतने अपडेट दिया है तो कंपनी ने इसका प्राइस भी बढ़ाया होगा, है ना भाई। इसका जो प्राइस हो गया ना, अब हो गया है लगभग एक शोरूम प्राइस आती है दोस्तों अभी लगभग one lakh sorry two lakh three thousand rupees, दो लाख तीन हज़ार रुपये इसका एक शोरूम प्राइस हो गया है। अब अगर मैं इसके ऑन रोड प्राइस के बारे में मैं बात करूँ दोस्तों, तो आपको ध्यान रखिए ये अभी ऑन रोड प्राइस आ रही है लगभग टू लाख फोर्टी थाउजेंड, दो लाख चालीस हज़ार रुपये के आसपास की आपको ये ऑन रोड प्राइस देखने को मिलती है। अब आप लोगों को सिटी एंड स्टेट में इसका क्या प्राइस है अगर आपको पता हो तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चलिए अब आते हैं दोस्तों इस बाइक के डिटेल में, मतलब इसके डिटेल टॉप फाइव रीज़न में। पहला रीज़न है दोस्तों इस बाइक का फीचर। देखिए जब तक इस बाइक में फुली डिजिटल मीटर आता था ना, तब इसमें फीचर की भाई लोग बोलते थे कमी है, लेकिन मेरा कहने का मतलब तब भी था कि फीचर तब भी इसमें फीचर की कोई कमी नहीं थी। बस इसमें कमी ये थी कि इसका डिस्प्ले ज़्यादा अच्छा नहीं लगता था, पुराना था डिस्प्ले तो मज़ा नहीं आता था देखने में। बट अब कंपनी ने नया अपडेट दे दिया है तो जाहिर सी बात है दोस्तों कि अब इसमें आपको नया फुली कलर TFT आपको इसमें देखने को मिल रहा है। कलर TFT company ने दी है जो कि बहुत बेहतरीन है। इसमें आपको जो फीचर है दोस्तों वो भी आपको बहुत अच्छे तरह देखने को मिलता है, यानी कि कलर TFT है और TFT कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा बेहतर दे दिया है कंपनी ने, लुकिंग वाइज बहुत प्यारा लगता है। तो ये अपडेट की वजह से दोस्तों बाइक जो है बहुत ज़्यादा बेहतरीन हो गई और फीचर्स के मामले में जो है ये काफ़ी ज़्यादा अच्छी हो गई है। ठीक दोस्तों, नेक्स्ट रीज़न है इस बाइक को ख़रीदने का, वो निकल के आ जाता है दोस्तों इस बाइक की परफॉर्मेंस। ठीक है, अब जाहिर सी बात है दोस्तों कि भाई KTM की बाइक अगर आप ले रहे हैं, ठीक है, तो भाई उसमें आपको परफॉर्मेंस तो ज़रूर देखने को मिलेगा। परफॉर्मेंस के मामले में ये बाइक बहुत अच्छी निकल के आती है और परफॉर्मेंस भाई इसका ज़्यादा इतना मतलब तगड़ा है ना कि क्या ही बोलो। 25 का PS power है एंड इसमें आपको नाइनटीन पॉइंट थ्री का टॉर्क आपको देखने को मिलता है। तो पावर एंड परफॉर्मेंस के मामले में KTM की बाइक हमेशा आगे रहती है और वैसे ही ये बाइक है, KTM की बाइक है, तो परफॉर्मेंस तो आपको बहुत तगड़ा देखने को देखने मतलब देखने को मिलेगा ही मिलेगा। ये भी बहुत बड़ा कारण है दोस्तों जिस कारण से आप ड्यूक 200 के साथ में जा सकते हैं। ठीक दोस्तों, नेक्स्ट रीज़न है इस बाइक को लेने का, वो निकल के आता है दोस्तों इस बाइक का लुक एंड डिज़ाइन।
अब जाहिर सी बात है दोस्तों, जब भी हम एक स्पोर्ट्स सेगमेंट की बाइक ले रहे हैं तो हम उसका लुक एंड डिज़ाइन ज़रूर देखते हैं कि भाई उसका लुक एंड डिज़ाइन कैसा है। अब लुक एंड डिज़ाइन बेहतर है तो जाहिर सी बात है भाई बाइक बेहतर है। तो आपको हम बताया कि भाई KTM Duke 200 looking wise भी बहुत प्यारी निकल के आती है। कंपनी ने इसका जो लुक एंड डिज़ाइन है इतना बेहतरीन दे रखा है कि लोग इसे बहुत ज़्यादा जो है पसंद करते हैं। एंड लुकिंग वाइज भी दोस्तों आपको बाइक जो है बहुत तगड़ी देखने को मिलेगी। ये भी एक बहुत बड़ा कारण है जिस कारण से आप ड्यूक 200 के साथ में जा सकते हैं। ठीक, बात करें दोस्तों इस बाइक के नेक्स्ट रीज़न के बारे में कि नेक्स्ट कौन सा रीज़न है, तो हमें निकल के देखने को मिलता है दोस्तों इस बाइक की लाइट्स। अब देखिए आपको पता है KTM Duke 200 में दोस्तों आपको फुली एलईडी लाइट आपको देखने को मिलती है। नो डाउट इसका लाइट का लुक एंड जो डिज़ाइन है उस वजह से लाइट भी तो अच्छी मिलती मिलती है, प्लस इस लाइट की वजह से इसका जो लुक एंड डिज़ाइन है वो भी आपको बहुत तगड़ा देखने को मिलता है। तो लुकिंग वाइज देखेंगे और लाइट वाइज देखेंगे तो भी ये बाइक बहुत अच्छी निकल के आ रही है। आपको बता दूं इस बाइक में आपको फुली एलईडी लाइट देखने को मिलता है। फुली एलईडी लाइट होने की वजह से इसकी लाइट बहुत ज़्यादा ब्राइट भी है और दिखती भी बहुत अच्छी है। तो ये भी एक बहुत बड़ा जो मतलब आ, मतलब रीज़न निकल के आता है इसे खरीदने का हुआ है दोस्तों इसका लाइट। दोस्तों नेक्स्ट रीज़न निकल के आता है इस बाइक को लेने का भाई मेरे हिसाब से, वो मुझे लगता है दोस्तों इस बाइक का ब्रेकिंग। आपको बता दूं दोस्तों इस बाइक में ना आपको dual channel antilock braking system देखने को मिलता है। अब dual channel antilock braking system होने की वजह से दोस्तों ये ना बहुत ज़्यादा प्यारी लगती है। प्यारी लगती है इसलिए क्योंकि फ्रंट में भी डिस्क है और रियर में भी डिस्क है, वो तो ठीक है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे आपको इसमें बहुत अच्छी चीज़ ये मिलेगी कि इसमें की जो ब्रेकिंग परफॉर्मेंस है वो आपको बहुत तगड़ी देखने को मिलती है। ठीक है, जितनी बेहतर ब्रेकिंग आपको इसमें देखने को मिलती है I don't think आपको किसी और में इतनी बेहतर ब्रेकिंग आपको देखने को मिले। तो ये भी एक बहुत बड़ा कारण है जिस रीज़न से दोस्तों आप जो है इस बाइक को खरीद सकते हैं। दोस्तों बात कर लें इस बाइक के नेक्स्ट रीज़न के बारे में, तो आपको मिलेगा दोस्तों इसको खरीदने का वह इसका कंफर्ट। देखिए दोस्तों ये जो बाइक है ना बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल बाइक है। आप किसी भी बाइक से जो है कंपेयर कर लीजिए, ड्यूक 200 काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल आती है, क्योंकि उसका सबसे बड़ा कारण यही है कि भाई वो एक नेकेड बाइक है। नेकेड बाइक होने की वजह से दोस्तों ये काफ़ी ज़्यादा जो है कंफर्टेबल निकल के आएगी, लोग इसे बहुत ज़्यादा जो है पसंद करते हैं। तो ये भी एक बहुत बड़ा कारण है जिस कारण से दोस्तों आप इस बाइक के साथ में जा सकते हैं। बाकी दोस्तों मैंने अपनी तरफ से आपको सारे रीज़न बताएं, अगर आपकी तरफ से आपको लगता है कि कोई और रीज़न है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बता सकते हैं। बाकी दोस्तों आप लोगों को ड्यूक 200 कैसी लगती है नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताना। उम्मीद करता हूँ आपको ये छोटी सी इंटरेस्टिंग वीडियो अच्छी लगी। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लव you all, जय हिंद, वंदे मातरम।